मैं इसके अंदर मानव की और मानर की टीनों की डेवे शक्ति बताए गए है इसमें तीन प्रसंगों में भाग किया गया है हर प्रसंग अंदर नए-नी मित्र बाते है और वेली अपने अपने देवे शक्ति प्रसालत करते हैं जब रावन ने सीता जी का हरन आपने वायों गया था उसके पच्छा तो रावन जी को पूछ निकालने के लिए और रावन जी जिस परकार पूछ निकालते हैं रावन उसे पकड़ता है और उसे जब हर्मान जी उसे लेकर उड़ते हैं तो वह परवत पहाड पेड़ एवं चीज़े बीच के अंदर आते हैं उसे बिढ़ता हुआ चला जाता है और आक्सी के अंदर लंका पहुंच जाता है उसे इस प्रसंग में काफी काफी चोटे बता छिए रहा है और मानुच के प्रसंग के अंदर मानुच कैसे पुटली बनाता है रावन के उसका बिर उसकी चर्चा की गई और तो रावन के पुटले को चलाया जाता है ना दूर्गा अश्ट्रु ने लंके इस कि उसका भी प्रणन किया गया है को और कुछ यहाँ कि शिव के चरणों में इसमें बारे में पताए गया पहला प्रसंट रावन के देवी शक्तियों गया यह दूसरा प्रसंट मानाव के बारे में इसकर गया गया और तीसरा हन्मान जी के बारे उसका नाम है पुचला